पशुपालक साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पर, जिसका मुख्य उद्देश्य है पशुपालक का ज्ञानवर्धन एवं पशुधन का उत्थान। जैसा कि आपको पता है कि 25 से 27 फरवरी को भिवानी में हुड्डा ग्राउंड में सेक्टर 13 के सामने हमारी राज्य स्तरीय पशुधन प्रदर्शनी आयोजित की जा रही है। इस प्रदर्शनी की सभी तैयारियां की जा चुकी हैं और इंतजार है तो बस आपका। ये प्रदर्शनी विगत वर्षों में जितनी भी प्रदर्शनी हुई उन सब में ऐतिहासिक होने वाली है, क्योंकि इसमें पशुपालकों की सुविधाओं को सबसे ज़्यादा अहमियत दी गई है। अगर मैं इसके सबसे आकर्षक बिंदुओं की बात करूं तो नंबर एक, पशुपालकों को जैसे ही प्रदर्शनी के लिए बसों में बिठाया जाएगा तो उनको सौ रुपये की नगद राशि दी जाएगी, ताकि इन सौ रुपये की धनराशि से वो रास्ते में जहां भी रुकें वहां चाय पानी पी सकें। दूसरा, इस प्रदर्शनी में दोपहर की भोजन की व्यवस्था भी की गई है, जिसका कूपन आपको बस में मिलेगा। नंबर तीन, इस प्रदर्शनी के अंदर एक लकी ड्रा का कूपन भी मिलेगा। जो पशुपालक साथी बसों के माध्यम से इस पशु प्रदर्शनी में आएंगे और उस कूपन को निर्धारित स्थान पे डालना ना भूलें, क्योंकि प्रत्येक दिन शाम को चार बजे जितने भी कूपन इकट्ठे होंगे उनमें से लकी ड्रा निकाला जाएगा। और पशुपालक साथियों, इन आकर्षक इनामों में बहुत भारी भरकम इनाम रखे गए हैं। जैसे एक भाग्यशाली पशुपालक को ट्रैक्टर मिलेगा, एक भाग्यशाली पशुपालक बुलेट मोटरसाइकिल को लेकर जाएगा, एक भाग्यशाली पशुपालक को दूध निकालने की मशीन मिलेगी और महिलाओं का प्रतिनिधित्व को भी ध्यान में रखते हुए एक स्कूटी का इनाम भी रखा गया है। इसलिए ये चार इनाम हर रोज निकलेंगे। तो देखते हैं कि हरियाणा के ये बारह भाग्यशाली पशुपालक कौन होंगे, शायद आप हो सकते हैं। दूसरे आकर्षक पहलुओं की बात करूं तो पशुपालक जो अपने पशुओं के साथ आ रहे हैं उनको आने जाने का किराया जो है वो हमारी ट्रांसपोर्टेशन अथॉरिटी ने तय कर दिया है, उस तय किराए के हिसाब से मिलेगा। इस मेले के अंदर पशुओं का रैंप वॉक, जिस तरह मॉडलिंग के क्षेत्र में आपने देखा होगा, ठीक उसी तर्ज पे जो हमारे चैंपियन कैटेगरी के पशु हैं उनका रैंप वॉक भी होगा। इस मेले में घोड़े तथा ऊंटों से संबंधित करतब भी होंगे। इस मेले में पशुपालकों के ज्ञानवर्धन के लिए विभिन्न विषयों पर सेमिनारों का आयोजन किया जाएगा। 25 तारीख को जो सेमिनार होंगे उनके अंदर पशुओं में संतुलित आहार तथा खनिज मिश्रण की उपयोगिता के बारे में बताया जाएगा। पशुओं में जो बांझपन की समस्या है उसके कारण और इलाजों के बारे में बताया जाएगा। जो बछड़ी पैदा करने वाले जो टीके बाजार में आए हुए हैं उनकी क्या उपयोगिता है उसके बारे में बताया जाएगा। और सबसे महत्वपूर्ण, जिससे पशुपालक परेशान रहते हैं, पशुओं में थनैला रोग, इसके कारण, बचाव और इसका क्या नुकसान हो सकता है इसके बारे में बताया जाएगा।
अगले दिन मतलब 26 तारीख को जो सुबह के सेमिनार्स होंगे, उन सेमिनार्स के अंदर पशुपालकों को बागवानी से संबंधित बातें बताई जाएगी। उसके अंदर फूड प्रोसेसिंग ऑर्गेनाइजेशंस एफपीओ कैसे बनती है और उनका क्या महत्व है। इसके अलावा बागवानी से संबंधित जो प्राकृतिक खेती है उसके बारे में बताया जाएगा। उसके बाद मधुमक्खी पालन, उसके लाभ, उसकी उपयोगिता के बारे में बताया जाएगा। 26 तारीख को जो दोपहर बाद सेमिनार आयोजित किए जाएंगे उसके अंदर हमारे पशुपालक साथियों को झींगे की खेती कैसे की जाती है, मछली पालन कैसे किया जाता है, मछलियों में होने वाली जो बीमारियां हैं उनके बारे में बताया जाएगा। और उसके अलावा पशुपालन विभाग द्वारा विभिन्न स्कीमों के माध्यम से जो भी काम किया जाता है उसके बारे में पशुपालक उनका कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं उनके बारे में बताया जाएगा। 27 तारीख को सुबह आयोजित होने वाले सेमिनारों में पशुपालकों को बकरी पालन तथा भेड़ पालन से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताया जाएगा। जो बैकयार्ड पोल्ट्री है, मतलब जो हमारे गरीब पशुपालक हैं वो अपने घर में कैसे घर की खाली जगह के अंदर मुर्गियां रख के और उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं और जिन लोगों ने फ़ायदा उठाया है उनके बारे में, उनकी सफल कहानियों के बारे में बताया जाएगा। उसके बाद पशुओं से जो हमें उत्पाद मिलते हैं उन उत्पादों से हम क्या बना सकते हैं, जैसे दूध से होने वाले उत्पादों को हम कैसे प्रोसेस करके और ज़्यादा लाभ कमा सकते हैं। इसके अलावा सूअर पालन के व्यवसाय से हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, इत्यादि बातों का इन सेमिनारों के अंदर विस्तार से जिक्र किया जाएगा तथा पशुपालकों की इन क्षेत्र से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनके समाधान बताए जाएंगे। इसलिए पशुपालक साथियों से अनुरोध है कि आप इन तीन दिन में अपने बाकी कामों को छोड़कर इस बेहतरीन मेले का जितना फ़ायदा उठा सकते हैं उतना कम है।